जहां पर हर सेकंड गाड़ियां निकलती थी छत्तीसगढ़ के कोने-कोने के लिए, वहां पर पिछले दो दिनों से गाड़ियों के चक्के थमे हुए हैं। तो अब बस नहीं है तो कैसे करेंगे? दो दिन से नहीं चल रही और आगे आने वाले दिन में कब से चलेगी ये भी क्लियर नहीं। अब क्या करोगे आप?
टिकट भी बना दिया था दो दो गाड़ी का, लेकिन गाड़ी वाले आए और उतार के वो भी चले गए।
अब कैसे करोगे?
हम भी परेशान हो रहे हैं, पब्लिक भी परेशान हो रही है। और ऐसा है कि ये जो कानून है ये बिल्कुल गलत है।
केंद्र सरकार के हिट एंड रन कानून के विरोध में पिछले कुछ दिनों से ट्रक ड्राइवर हड़ताल पर हैं और अब बस चालक भी जो हैं वो भी हड़ताल पर आ गए हैं। अभी हम Raipur के राजधानी में खड़े हैं, यह भाटा गांव का अंतर्राज्यीय Bus Stand है और आप देख रहे हैं कि पिछले दो दिनों से यहाँ सन्नाटा पसरा हुआ है। जहां पर हर सेकंड गाड़ियां निकलती थी छत्तीसगढ़ के कोने-कोने के लिए, वहां पर पिछले दो दिनों से गाड़ियों के चक्के थमे हुए हैं और इसका खामियाजा भुगतना पड़ रहा है यहाँ के यात्रियों को। निश्चित रूप से ड्राइवरों की भी अपनी समस्या, उनका कहना है कि जो कानून आया है उसकी वजह से लोग परेशान हो रहे हैं, मतलब वो भी परेशान हो रहे हैं और इसमें अगर जो कानून आया उससे अगर हिसाब से चलें तो सबसे ज़्यादा खामियाजा ट्रक ड्राइवरों को भुगतना पड़ेगा। और यही वजह है कि वो पिछले दो दिनों से एक असहयोग आंदोलन चला रहे हैं, अपना विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। हम ये महिला आप देख रहे हैं, आप यहाँ पे सवेरे से खड़ी हुई हैं, पूरा परिवार आपके साथ है, कहाँ से आ रहे हैं, कहाँ जाना है आपको?
मैं दिल्ली से आई हूँ और मुझे जगदलपुर होके मलकानगिरी जाना है और यहीं से ही वो बस मिलती है।
तो अब बस नहीं है तो कैसे करेंगे? दो दिन से नहीं चल रही और आगे आने वाले दिन में कब से चलेगी ये भी क्लियर नहीं। अब क्या करोगे आप लोग?
वही तो परेशानी है, क्या किया जाए। और यहीं पे जो बस किराए का पैसे लेके आई थी वो अगर यहीं पे खा पी के उड़ा देंगे तो जाएंगे कैसे?
तो यहाँ आपका कोई रिश्तेदार नहीं है?
नहीं नहीं जी, यहाँ पे कोई नहीं है मेरा।
कोई नहीं, कोई नहीं। ये देखिए, ये, ये महिला भी और ये बच्चे, महिला और साथ में उनके बच्चे भी, दो तीन बच्चे और हैं। ये भी पिछले दो दिनों से Bus Stand में घूम रही है। आ, कुछ किसी से मांग के खा लेती हैं क्योंकि जो किराया इनको जगदलपुर जाना था तो वो किराया इनके पास है और वो अगर खर्चा कर देंगे तो दिक्कत हो जाएगी, इनको भी परेशानी हो रही है। कहाँ से आए हो, कहाँ जाना है?
हमका राजस्थान से आए, जंगलपुर जाना है सर।
अच्छा, तो कब तक बैठ है यहाँ पे?
दो दिन हो गए हमके बैठ रहे थे इधर, बहुत परेशान हो रहे, सोने की जगह भी नहीं है इधर।
टिकट बनाया, टिकट भी कैंसिल करके उतार के चले गए गाड़ी वाले।
हाँ, क्या हो गया, क्या हो गया?
टिकट भी बना दिया था दो दो गाड़ी का, लेकिन गाड़ी वाले आए और उतार के वो भी चले गए।
अब कैसे करोगे?
कैसे करेंगे अब यहाँ पे जब गाड़ी चालू होगी तभी जाना पड़ेगा, पैसे खर्चा भी नहीं है।
चलिए, ये, ये, ये केवल दो तीन यात्रियों की दिक्कत नहीं है, ये जितने लोग पिछले दो दिनों से यहाँ पर आ रहे हैं, किसी को जगदलपुर जाना है, किसी को अंबिकापुर जाना है, किसी को सरायपाली जाना है, किसी को राजनांदगांव जाना है, तमाम जो लोग पहुंच रहे हैं उनके साथ ये समस्या है। और समस्या ये भी है कि जितना पैसा लेके आए थे अगर यहाँ रुक जाएं, यहाँ पर रुकने खाने में खर्चा हो जाएगा तो, अ, तकलीफ होगी, ये परेशानी यहाँ पर जाए। हमारे साथ, अ, बस के जो ड्राइवर हैं वो भी यहाँ मौजूद हैं। आप देख रहे हैं कि पब्लिक यहाँ पर परेशान है, आप हेल्प भी करते दिखाई दे रहे हैं इन लोगों के, मगर आपकी जो मांग है वो इस तरह से विरोध प्रदर्शन करने से पूरी होगी क्या? क्या लग रहा है आप लोग?
नहीं, ऐसा है कि गवर्नमेंट को ये सब देखना चाहिए। हम भी परेशान हो रहे हैं, पब्लिक भी परेशान हो रही है। और ऐसा है कि ये जो कानून है ये बिल्कुल गलत है। हैं, ये कानून कम से कम हटना चाहिए। मोदी जी से और अमित शाह जी से ये निवेदन है कि ये कानून को हटाया जाए।
अच्छा बताओ कि अभी जैसे मान लो केंद्र सरकार से क्या आप लोगों की कोई प्रतिनिधिमंडल की कोई बात हो रही होगी, क्या आसार नजर आ रहा है, कब तक परेशानी झेलेगी जनता?
अभी, अभी कोई बातचीत नहीं हो रही है। जब तक के देख रहे हो, अगर अब नहीं होता है तो आगे आगे और रहेगा ये प्रोग्राम। जी हाँ।
मतलब जब तक ये कानून नहीं हटेगा आप लोग नहीं मानेंगे, बसें बिल्कुल नहीं चलने देंगे।
जी। नहीं चलेगी।
चलिए, हमारे साथ और भी लोग यहाँ मौजूद, मैं देख रहा हूँ आप थोड़ा सा परेशान दिख रहे हैं, कहाँ जाना था?
अ, मेरे को कांकेर जाना था। आज एक्चुअली मेरी ज्वाइनिंग थी और एजुकेशन डिपार्टमेंट में।
अच्छा, कौन से डिपार्टमेंट में ज्वाइनिंग? अच्छा अच्छा, आप कैसा करेंगे?
जी अभी देखना पड़ेगा पर्सनल कैब पर्सनल कैब करना पड़ेगा जिसकी जैसी जो सुविधाएँ हैं जो अ, जैसे भी रूल एंड रेगुलेशंस बनते हैं उसका एक साइड इफ़ेक्ट या कोसिक्वेंसेस भी होते हैं।
अच्छा,
तो सरकार को इन सारी बातों पे ध्यान देना चाहिए कि उसके कोसिक्वेंसेस कितने हैं और कितने लोगों को भुगतने पड़ेंगे। अगर कोई भी सर कोई भी नियम के कोसिक्वेंसेस सिर्फ एक पक्ष को भुगतना पड़ रहा है तब तो ठीक है लेकिन दोनों पक्ष को भुगतना पड़ रहा है तो मुश्किल हो जाएगी सबको।
तो ये ये एक अच्छा संदेश उन्होंने देने की कोशिश की है कि सरकार को ड्राइवरों की परेशानी भी समझना चाहिए, जो आम जनता, जो पब्लिक परेशान हो रही है, ट्रांसपोर्टर परेशान हो रहे हैं, व्यवसायी परेशान हो रहे हैं, अब तो पेट्रोल डीजल की किल्लत भी यहाँ पे शुरू हो चुकी है, तो इन सब पर सरकार को ध्यान देना चाहिए और सबको बैठा के बातचीत करके इस समस्या का जो है वो हल निकालने की कोशिश करना चाहिए। मगर फिलहाल ट्रक ड्राइवरों, बस ड्राइवरों के जो तेवर नजर आ रहे हैं इस हिट एंड रन कानून को लेकर, उसको देखकर ऐसा लगता नहीं कि वो जल्दी से मानने वाले हैं, यानी कि आने वाले दिनों में लोगों की परेशानी, यात्रियों की परेशानी और यहाँ पर बढ़ने वाली है, इसके पूरा पूरा संकेत यहाँ पर नजर आ रहे हैं। हमारा ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हमको सुझाव जरूर भेजें। और मुझे और मेरे कैमरामैन संजीव सिन्हा को दे इजाज़त। नमस्कार।